हे गाइस, आज के इस वीडियो में हम एक्चुअली बात करने वाले हैं Export डेटा। मतलब हमारे पास दो सिस्टम होंगे, आप देख सकते हैं जैसा कि ये मेरा सिस्टम है और जस्ट मेरे बगल में मेरे फ्रेंड का सिस्टम रखा हुआ है। आज हम एक सिस्टम से आज हम एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में डेटा भेजेंगे, तो उसके लिए मैं आपको कोड बताऊंगा। जस्ट यहाँ पर जो मैं आपको आज बताने वाला हूँ एक्सपोर्ट सिस्टम, उसमें हम स्टैंडर्ड मैसेज मतलब बाय डिफॉल्ट जो मैसेज बना हुआ है उसका यूज करेंगे और उसको डेटा को दूसरे सिस्टम में भेजेंगे। तो यहाँ पे जब हमने कोई भी मैसेज फाइल नहीं बनाई है तो दूसरे सिस्टम के पास S T D M S G by default होता है। अब इसका यूज क्या है, तो देखो मैं एक्सपोर्ट का मतलब बताऊँ, आपका एक सिस्टम ये है, मतलब मैं, मैं यहाँ पर लैपटॉप से अपना कोड लिखा हूँ और मेरा एक रोबोट एक दूसरा सिस्टम है। अब मैं यहाँ से कुछ इंस्ट्रक्शन देना चाहता हूँ तो मैं एक्सपोर्ट की सहायता से दे सकता हूँ। इसके लिए एक्सपोर्ट सिस्टम का यूज होता है। तो चलिए, एक मैंने जो पब्लिशर का कोड बहुत पहले लिखा था उस कोड का आज मैं यूज करने वाला हूँ, जिसको एक्सपोर्ट करने के लिए। ये देखो, पहली लाइन का मतलब होता है hash does not equal to slash U S R slash bin slash Python three. ये पाइथन थ्री का एनवायरनमेंट सेटअप के लिए होता है, ये ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, ये आप वीडियो रेफर कर सकते हैं। इंपोर्ट ROS पाई, मैंने इंपोर्ट ROS पाई के लिए होता था, पैकेट के लिए होता है, ये सारी चीज़ बता चुका हूँ। यहाँ पर मेन चीज़ जो है टॉपिक वन, यहाँ पे जो मैंने पब्लिश किया डेटा किस पे किया है, टॉपिक वन पे, और किस टाइप का डेटा पब्लिश किया है, स्ट्रिंग टाइप का डेटा मैंने पब्लिश किया है, और कहाँ से, हेलो फ्रॉम द पब्लिशर. ये सारी चीज़ मैंने की है। यहाँ पर मेन मेन चीज़ जो है जो मैंने मैं आपको समझा रहा हूँ। फिर भी आपको यदि वीडियो में डाउट है तो इस वीडियो के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस वीडियो को जाकर देख लीजिएगा, बहुत अच्छे से मैंने क्लियर एक एक बात को समझाया है। तो मेन चीज़ यहाँ पे है टर्मिनल पे। मैं टर्मिनल पे आया और सबसे पहले टर्मिनल पे आप देख सकते हैं जैसा कि मैंने यहाँ पे जो लाइनें सबसे पहले आपको जिस सिस्टम से ROS को चलाना है, ROS मास्टर जिस सिस्टम, एक सिस्टम पे ROS मास्टर चलेगा और दूसरे सिस्टम पे ROS मास्टर नहीं चलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इस सिस्टम पे ROS मास्टर चला के रखा है और ये दूसरा है मेरे फ्रेंड का सिस्टम, इसमें ROS मास्टर को मैं नहीं चला रहा हूँ। आप ये मैं जैसे कि आप देख सकते हैं मैं ROS मास्टर को कोई नहीं चला रहा हूँ। तो अब जैसे मैंने इस सिस्टम पे ROS मास्टर चलाया है, अब यहाँ पे पहली लाइन जो आपको इसमें है, सबसे पहले अपने सिस्टम को आपको आईपी एड्रेस पता चलना होगा जिससे आप पब्लिश कराना चाहते हैं या जिस पे डेटा सब्सक्राइब करना चाहते हैं। तो मुझे अपने अपने सिस्टम का आईपी एड्रेस पता करना था, मैंने क्या लिखा, होस्ट नेम स्पेस, फिर इसके बाद लेना है आपको डैश लगाना है, फिर लिखना है आई। इससे आपको क्या है, आई कैसा होना चाहिए, कैपिटल में आई। कैपिटल में आई लिखने पे आपका आईपी एड्रेस आ जाएगा। जैसे कि मेरे सिस्टम का कुछ आईपी एड्रेस आया, ऐसे ही आपके कुछ सिस्टम का आईपी एड्रेस आ सकता है, इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं लेना है। इसके बाद क्या लिखना है, एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट लिखना है, फिर लिखना क्या है, एक्सपोर्ट लिखने के बाद एक्सपोर्ट कैसे हो रहा है, स्मॉल में लिखा होगा। फिर लिखना है ROS master U R I, ROS underscore master underscore U R I. इसका मतलब क्या होता है, जिस सिस्टम में ROS मास्टर ROS को चला होगा उस सिस्टम का आईपी एड्रेस यहाँ पे देना होगा। तो ये क्या है, एच टी टी पी, और ये मतलब ये होता है कि जिस मतलब आपको एक सिंपल वर्ड में बताऊं तो जिस सिस्टम पे आपका लोकल होस्ट होता है उसलिए बोला जाता है। इसके बाद मैंने अपने सिस्टम का आईपी एड्रेस डाला। इसके बाद मैंने लगाया कॉलन, यहाँ पे लिखा जाता है पोर्ट नंबर, जो बाय डिफॉल्ट सारे सिस्टम में one one three one one use होगा। आप ये डालेंगे, ये जिस सिस्टम में यहाँ पे आईपी बस एड्रेस का ध्यान रखना है, उस सिस्टम का आईपी एड्रेस डालना है जिस सिस्टम पे ROS को चला है। जैसा कि मैं इस, इस आ, वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ तो इस सिस्टम में मैंने इस बार में किसका आईपी एड्रेस अपना यूज किया, अपने आईपी एड्रेस यूज किया क्योंकि मेरी सिस्टम पे ROS मास्टर चल रहा है। अब इसके बाद है Export ROS आईपी, यहाँ पे मुझे क्या करना है, एक्सपोर्ट, इसके बाद स्पेस देना है, फिर लिखना ROS आईपी, ROS आईपी लिखना है, ROS underscore IP equal to, यहाँ पे फ्रेंड के सिस्टम का नहीं डालना है, यदि आप फ्रेंड के सिस्टम है तो फ्रेंड के सिस्टम का, और जब मैं अपने, क्योंकि मेरे ROS कोड भी मेरे सिस्टम में ही चल रहा और डेटा भी मैं अपने ही सिस्टम से भेजा हूँ, तो यहाँ पे मैंने अपने सिस्टम का आईपी एड्रेस डाला। तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर ROS आईपी जहाँ पे लिखते हैं वहाँ पे आपको अपना आईपी एड्रेस डालना है। अब आते हैं फ्रेंड के सिस्टम में। मैंने फ्रेंड के सिस्टम में भी आप देख सकते हैं, मैं जैसा कि ये फ्रेंड का सिस्टम है, और यहाँ पर भी मैंने, यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको चीज़ बता दूँ कि, आ, यहाँ पर मैंने जो किया है, यहाँ पर देख सकते हैं export ROS IP, export ROS master लिखा है, export space ROS master underscore ROS underscore master underscore U R I. यहाँ पे क्या है, फिर लिखा एच टी टी पी, फिर यहाँ पे कॉलन लगाया, फिर यहाँ पे मैंने अपने सिस्टम का, जो अभी इससे पहले मैं सिस्टम में आपको बता रहा था उस सिस्टम का आईपी एड्रेस डाला, फिर इसमें पोर्ट नंबर डाला। तो यहाँ पे ROS मास्टर वाला मुझे आईपी एड्रेस डालना है तो मैंने डाला। इसके बाद मैंने लिखा ROS Export ROS आईपी, यहाँ पे मैंने क्या करा, सिस्टम जो फ्रेंड का सिस्टम है उसके फ्रेंड के सिस्टम का आईपी एड्रेस डाला, और उसको डालने के बाद मेरा ये सिस्टम में रन हो जाएगा। ठीक है, ये चीज़ को आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे यदि आईपी एड्रेस में कोई दिक्कत हो रही है तो थोड़ा मोड़ा में प्रॉब्लम नहीं होती है और आपका सिस्टम रन होने लगेगा। जैसे ही मैंने ये किया, इसके बाद मैंने लिखा ROS टॉपिक, यहाँ से मैंने डेटा आप देख सकते हैं, मैंने अपने फाइल का, जो मेरे फाइल का नाम था ROS रन, पैकेज का नाम मेरा ऑलरेडी मैं इससे पहले बता दूँ तो आपका पैक नाम था और फाइल का नाम था पब डॉट पी वाई। मैंने इसको रन किया, जैसे ये रन किया तो यहाँ से डेटा कुछ जाने लगा। यहाँ पे अब सिस्टम में मैंने वही चीज़ किया, ROS टॉपिक, मैं आपको इसके बारे में बता चुका हूँ, या आपने टॉपिक वाली वीडियो देखी होगी तो समझ में आ जाएगा। ROS टॉपिक लिखा, लिस्ट किया, इससे मुझे सारे टॉपिक पता चल जाएंगे जो इस सिस्टम पे आने चाहिए। तो मैंने देख सकते हैं, मैंने जब कोड लिखा था तो वहाँ पे मैंने टॉपिक का नेम क्या रखा था, टॉपिक वन नाम का, टॉपिक वन देख सकते हैं यहाँ पे टॉपिक वन नाम का रखा था, जिससे ये टॉपिक वन वहाँ पे दिख रहा है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं यही टॉपिक वन यहाँ पर आपको दिख रहा है, यानी डेटा पब्लिश हो रहा है मेरे वहाँ से। तो अब मैं इसी डेटा को क्या करूँगा, मुझे इसी डेटा को देखना है, तो ROS टॉपिक इको कर दूंगा। तो जस्ट सिंपल इस कोड को आप जो आउटपुट यहाँ से पब्लिश हो रहा है उस आउटपुट को आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ से मतलब आपको दिख नहीं रहा कि मैंने प्रिंट नहीं कराया, पर यहाँ से कुछ डेटा जा रहा है। तो ये हेलो फ्रॉम द पब्लिशर जैसा यहाँ से देख सकते हैं, मैंने ये लिखा था हेलो फ्रॉम द पब्लिशर, ये मैसेज कहाँ पे आना चाहिए, वो दूसरी स्क्रीन पे आना चाहिए। तो मैंने लिखा ROS टॉपिक इको, और देख सकते हैं जैसे ही मैंने रन किया आपको अब डेटा पब्लिश होने लगेगा। क्या आएगा, data hello from the publisher. आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा data hello from the publisher आने लगा है। तो जस्ट ये सिंपल वीडियो थी जिसमें हमने by default S T D M S G S जो था उसका यूज किया है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको खुद की एम एस जी एक फाइल बनाऊंगा और उस एम एस जी फाइल का यूज करके आपको, अ, डेटा को एक्सपोर्ट कराने की कोशिश करूंगा, क्योंकि ये सबसे टफ वीडियो, इसके ऊपर, इसके ऊपर जो मैं आपको बताने वाला हूं अगली वीडियो वो आपको इंटरनेट पे नहीं मिलेगी, तो वो वीडियो जरूरी थी मेरे बनाना। उसमें हम क्या करेंगे, आप ये कोशिश कर सकते हैं कि यहाँ से यूजर मतलब पब्लिशर क्या करेगा, पब्लिश करेगा एरे वैल्यू, और सब्सक्राइबर क्या करेगा, उस वैल्यू को सब्सक्राइब करेगा और उसका एवरेज निकाल के देगा। तो thank you friends watching this video, like subscribe share.